यहाँ अतिथि शिक्षक हैं कालू राम सिरसाम, उन्हीं के घर में, घर ही में उनके लगाते हैं। बरसात जब ज़्यादा होने लगती है तो बाहर तो बैठ नहीं सकते, तो अंदर ही बैठते हैं उनके घर में। हाँ सर, जैसे संकुल स्तर पे बीआरसी सर को एक बार बताए थे कि हमारे यहाँ ऐसी ऐसी परेशानी है सर। संकुल में प्रिंसिपल सर को भी बता के हुआ है कि हमारे यहाँ ये सब परेशानी है, कोशिश जारी है।
मुझे ये जानकारी लगी सर कि ये भवन तो 2019-20 का स्वीकृत है और ये पता लगा कि पूर्व के सरपंच के द्वारा ये प्लिंथ लेवल तक काम कराया गया है। बिल्कुल मैं यहाँ से जाने के बाद ये देखूंगा कि उच्चाधिकारी जो है हमारे विभाग के, जैसे जिला शिक्षा अधिकारी महोदय और श्रीमान कलेक्टर महोदय जी को इस बात से मैं अवगत कराऊंगा।
धीरी गांव पहुंचने के लिए हमको सत्तर अस्सी किलोमीटर लांची से सफ़र तय करना पड़ता है। वो भी मलैदा से लेकर रोड इतना ख़राब है कि नाले हैं, उबड़ खाबड़ हैं, आदमी आने में मुश्किल हो रही है।
नमस्कार, मैं हूं हितेन चौहान और आप देख रहे हैं IBC24 का MAHAKOSHAL news। आज हम पहुंचे हैं Balaghat जिला मुख्यालय से 130 किलोमीटर दूर नक्सल प्रभावित वनग्राम धीरी में, जहां पे खुले आसमान के नीचे कक्षा 1 से 5 तक स्कूल संचालित हो रहा है। शासन के द्वारा यहां पे स्कूल भवन स्वीकृत किया गया, राशि भी आई, निर्माण कार्य भी चालू हुआ, लेकिन करीब 2 से 3 सालों से यह निर्माण कार्य अधूरा पड़ा हुआ है, जिस वजह से यहाँ पे खुले आसमान के नीचे स्कूल संचालित हो रहा है।
क्या कारण है कि बच्चे खुले आसमान के नीचे बैठ के पढ़ाई करते हैं?
सर, यहाँ शाला भवन उपलब्ध नहीं है और किसी के घर में लगता है, पर कभी खुले आसमान के नीचे ही बैठना पड़ता है।
हाँ।
जैसे
अच्छा।
जैसे बारिश में क्या समस्या हो जाती है, जब अभी तो खुले आसमान के नीचे लगा रहे, फिर बारिश में किसी घर पे लगाते?
सर, यहाँ अतिथि शिक्षक हैं कालू राम सिरसाम, उन्हीं के घर में, घर ही में उनके लगाते हैं।
हम्म।
बरसात जब ज़्यादा होने लगती है तो बाहर तो बैठ नहीं सकते, तो अंदर ही बैठते हैं उनके घर में।
हम्म। अ, कब से अधूरा पड़ा हुआ है भवन का निर्माण कार्य?
आपका
सर, ये 2021 में प्लेंथ कस के हुआ था, 22 में भी थोड़ा सा किए हैं उसको काम, दीवार खिड़की लेवल पे आ गई है, उसके बाद सर अभी बंद ही रखा है।
हम्म, हम्म।
मैम, भवन का अभाव है और नैतिकता के तौर पे देखा जाए तो आपको कुछ प्रयास करने चाहिए थे। हाँ, क्या समझ सकते हैं कितने प्रयास आप लोगों ने किए हैं, विभाग को कितना बताया इसके बारे में जानकारी?
हाँ सर, जैसे संकुल स्तर पे बीआरसी सर को एक बार बताए थे कि हमारे यहाँ ऐसी ऐसी परेशानी है सर। संकुल में प्रिंसिपल सर को भी बता के हुआ है कि हमारे यहाँ ये सब परेशानी है, कोशिश जारी है।
सर, ये जो धीरी का जो ये स्कूल जो खुले आसमान के नीचे चल रहा है, ये आपके संकुल के अंतर्गत आता है?
हाँ सर, ये जो स्कूल है ये हमारे संकुल के अंतर्गत आता है।
सर, देखने में आ रहा है कि यहाँ स्कूल भवन जो है अधूरा पड़ा हुआ है काफ़ी सालों से। अ, ठंड के दिन चल रहे हैं, बच्चों को खुले आसमान के नीचे पढ़ने को मजबूर होना पड़ रहा है। क्या कारण है सर अभी तक भवन निर्माण पूर्ण नहीं हो पाया? क्या लगता
मुझे ये जानकारी लगी सर कि ये भवन तो 2019-20 का स्वीकृत है और ये पता लगा कि पूर्व के सरपंच के द्वारा ये प्लिंथ लेवल तक काम कराया गया है, उसके बाद उनके द्वारा कोई काम नहीं कराया गया है गया है। और जैसे कि जानकारी लगी है अभी कि ये 2022 से यानी लगभग एक वर्ष पहले से कार्य बंद है और अभी जैसे देखने में आ रहा है कि निर्माण के क्षेत्र में यहाँ कोई बिल्डिंग निर्माण में कोई ज़्यादा प्रोग्रेस मुझे नज़र नहीं आ रहा है। तो ये पंचायत की निष्क्रियता से ही ये काम रुका हुआ है।
सर हम्म, सर आपने भी निरीक्षण किया, अभी जाके स्वयं देखा है, तो सर अब आपके द्वारा क्या प्रयास किए जाएंगे कि यहाँ का भवन जल्दी से जल्दी पूर्ण हो, क्योंकि आपके संकुल के अंतर्गत आता है?
बिल्कुल, मैं यहाँ से जाने के बाद ये देखूंगा कि उच्चाधिकारी जो है हमारे विभाग के, जैसे जिला शिक्षा अधिकारी महोदय और श्रीमान कलेक्टर महोदय जी को इस बात से मैं अवगत कराऊंगा कि धीरी प्राथमिक विद्यालय के जो बच्चे हैं खुले आसमान के नीचे पढ़ते हैं और उनके लिए इस भवन निर्माण में जो भी रुकावट है उसको जल्दी से जल्दी दूर करके इस भवन निर्माण के कार्य को गति लाने का प्रयास करें।
सर आपने शिक्षकों और बच्चों की
नहीं, मैंने ये देखा कि इस विद्यालय में कुल पहली से लेके पाँचवीं तक के सात बच्चे दर्ज है और जैसे कि आज हमने एक आकस्मिक निरीक्षण किया, इसमें सभी बच्चे उपस्थित मिले और साथ ही जो विद्यालय की प्रभारी प्रधान पाठिका श्रीमती दुर्गेश पटले जी, ये भी उपस्थित पाई गई और साथ ही अतिथि शिक्षक भी उपस्थित मिले। और मैंने देखा कि बच्चों का स्तर, चूँकि ये वनांचलन क्षेत्र है और वन ग्राम है, मुख्यालय से बहुत दूर है, उसके बाद भी बच्चों का स्तर बहुत अच्छा तो नहीं कहूँगा, पर उनका स्तर इतना कमज़ोर भी नहीं है, सामान्य स्तर है। बच्चों को पढ़ते लिखते आ रहा है हिंदी में, अंग्रेजी में भी कुछ लिखते हैं, पर उनको और ज़्यादा सुधार करने की आवश्यकता है।
इस वक्त हम मौजूद है ग्राम धीरी में। हमारे साथ में यहाँ के वरिष्ठ पत्रकार जो कि Balaghat जिले के नक्सल प्रभावित और वन ग्राम क्षेत्रों में भ्रमण करके समाचार का संकलन करते हैं, उनसे जानते हैं कि धीरी में आखिर किस तरह की समस्याएं हैं। चलिए बताइए क्या क्या समस्याएं हैं यहाँ की मेन?
पहली समस्या तो ये है कि धीरी गांव पहुंचने के लिए हमको सत्तर अस्सी किलोमीटर लांची से सफ़र तय करना पड़ता है।
हम्म।
वो भी मलैदा से लेकर रोड इतना ख़राब है कि नाले हैं, उबड़ खाबड़ हैं, आदमी आने में मुश्किल हो रही है।
इसके अलावा यहाँ पे ये भी देखा जा रहा है कि स्कूल भवन नहीं होने की वजह से कक्षा एक से लेकर पाँच तक जो स्कूल भवन है खुले आसमान के नीचे चल रहा है।
जी बिल्कुल सही है, खुले आसमान के नीचे चल रहा है। कुछ साल पहले, चार पाँच साल पहले आए थे तो वही स्थिति पहले भी थी।
हम्म।
उस समय भी हम लोग शासन प्रशासन के संज्ञान में लाए थे और आज भी स्थिति देखें तो बहुत दयनीय लगा, खुले आसमान के नीचे है।
हम्म।
और यहाँ पर एक टीचर है, महिला शिक्षक, जो कि वो भी जबकि महिला पदस्थ है, उसको यहाँ जेंट्स होना चाहिए और एक अतिथि शिक्षक दिख रहा है।
हम्म।
बहरहाल कुल मिला के समस्या बहुत ज़्यादा इस गांव में है, है ना, उसका निराकरण होना चाहिए।
अ, अभी हम आपके साथ में आए, आप आपने ही हमको यहाँ पे लेके आए। सड़कों की क्या स्थिति है?
सड़क की हालत तो आप देख ही रहे हैं कि आप यहाँ बोदा दलखा से धीरी की दूरी सत्रह किलोमीटर है, वो वन मार्ग है, चढ़ नहीं सकते हैं।
हम्म।
उसी सड़क के न होने की वजह से हम लोग लांची से पचहत्तर किलोमीटर का सफ़र तय करके यहाँ धीरी पहुँच रहे हैं। वो भी मलैदा गांव से पूरा उबड़ खाबड़ नाला है बीच में, बहरहाल ये भी जानकारी लगी है कि प्रधानमंत्री सड़क में रोड सैंक्शन हो चुका है, अब कुछ दिनों में काम चालू होने वाला है।
हम्म।
अगर काम हो जाएगा तो यहाँ के लोग बेहतर से आना जाना हो जाएगा और पंचायत मुख्यालय से जुड़ जाएंगे।
आ, ये भी देखने में आ रहा है कि यहाँ पे पीएम आवास के एक भी आ, आवास दिखाई नहीं दे रहे हैं यहाँ पे, क्या कारण लगता है कि विकास नहीं होने का क्या कारण मानते हैं आप?
बिल्कुल हाँ हाँ बिल्कुल है। मैं मैं भी ये चीज़ को देख रहा हूँ कि पीएम प्रधानमंत्री आवास योजना से एक भी कोई मकान नहीं बना है। अब ये जांच का मुद्दा है कि वो कारण क्या है, है ना।
हम्म,
क्योंकि अब ये भी हो सकता है कि मटेरियल आने में दिक्कत है। स्कूल भवन की हालत आप देख ही रहे हैं, अधूरा पड़ा हुआ है, पता चला कि आधी आधी राशि निकल गई है।
हम्म, हम्म,
ये सारी जांच के मुद्दा है, प्रशासन जांच करके उसमें जो उचित कार्रवाई करे।
हम्म, हम्म। तो ये थे रफ़ी अहमद अंसारी जी जिनसे हमने चर्चा की। हमारे पीछे जो आपको ये भवन दिखाई दे रहा है ये स्कूल का भवन है, जहाँ पे एक से पाँच तक कक्षाएं संचालित होना था, लेकिन अधूरे निर्माण कार्य की वजह से बच्चों को खुले आसमान के नीचे पढ़ने को मजबूर होना पड़ रहा है। अब देखने वाली बात होगी कि खबर दिखाए जाने के बाद कब तक इसका निर्माण कार्य पुनः चालू हो पाता है। IBC 24 MAHAKOSHAL digital news के लिए Balaghat से मैं हितेन चौहान।